अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। फ्रेंड आज मैं आपके लिए 12 वाट का led bulb लेकर आया हूँ। इसको आपको असम्बल करने का तरीका बताऊंगा कि इसको असम्बल कैसे करते हैं। तो पहले मैं आपको इसके पार्ट्स के नाम बताता हूँ कि इसमें पार्ट्स कौन कौन से इस्तेमाल होते हैं। तो मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं नहीं लेता। तो उससे पहले अगर मेरी वीडियो आप सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, तो आगे आप समझदार हैं। तो ये बारह वाट की बॉडी है, इसको बोलते हैं ए पैंसठ बॉडी और होजल इसका नाम है। बाकी जिसको ऊपर ये शीशा लगता है इसको बोलते हैं होजल, ठीक है। और ये चिप है, इसको डी ओ बी चिप बोलते हैं। ये मैंने आपको पहले भी बताया था। ये डी ओ बी चिप है, इसके ऊपर डबल कैपेसिटर लगा हुआ है, एक 4.7 का लगा हुआ है, एक 2.2 का लगा हुआ है और एक रेजिस्टेंस है, आईसी है, बाकी ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। अट्ठाईस पैंतीस का इसके ऊपर दाना लगा हुआ है और वन एम एम इसकी थिकनेस है, पैंतालीस आठ इसका डाया है। डाया भी मैंने आपको बता दिया था कि कैसे इसको मालूम करते हैं और इसकी थिकनेस कैसे मालूम करते हैं, वो भी मैंने आपको बता दी थी। अगर नहीं आपको मालूम तो वो मेरी वीडियो आप देख सकते हैं। तो भी मैं आपको इसको संभल करने का तरीका बताऊंगा। और एक दूसरी जो क्वालिटी है, ये चिप ड्राइवर है, ये चिप ड्राइवर है, ये ड्राइवर है इसका और ये चिप है। इसके नीचे ये एक एक्स्ट्रा हीट सिंक लगी हुई है। इसके अंदर बॉडी के अंदर भी हीट सिंक लगी होती है। तो जो चिप ड्राइवर होता है इसके अंदर एक्स्ट्रा हीट सिंक लगी होती है चिप के लिए, ये एक्स्ट्रा हीट सिंक लगी हुई है। इसका जो डाया है वो पैंतालीस आठ से कम है, इसलिए ये एक्स्ट्रा हीट सिंक लगाते हैं। और ये वैसे भी ये गर्मियों में काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं चिप के लिए, जो चिप को हीट होने से ज़्यादा बचाती है। और इसके क्लेम के रेशो भी बहुत कम होते हैं इसकी निस्बत, ये डी ओ बी की निस्बत इसके क्लेम रेशो बहुत कम होते हैं। और वैसे भी इसके अंदर transformer, capacitor, resistant, I I C और ये एम ओ वी काफ़ी इसमें प्रोडक्शन लगी हुई है, जो इसको वोल्टेज के कम और ज़्यादा होने से बचाता है चिप को। और इसके क्लेम रेशो बहुत कम है। तो बाकी मैं आपको संभल करने का तरीका बताता हूँ। तो मैंने ये आपको बॉडी के पार्ट्स के नाम बता दिए हैं। ये होजल है, इसको बोलते हैं ए पैंसठ बॉडी भी इसको बोलते हैं। तो ये इसका डिफ्यूज़र है और ये ई सताईस है, इसमें बी बाईस भी होता है। ई सताईस उसको कहते हैं जो चूड़ी वाला होल्डर होता है, और जो बी बाईस होता है वो पिन वाला होता है। और ये इसका नट है ई सताईस का। बी बाईस में दो नट होते हैं और ई सताईस में ये एक नट होता है। तो अभी मैं आपको संभल करने का तरीका बता दूँ। ये डी ओ बी मैं आपको संभल करने का तरीका बता दूँगा, डी ओ बी में ये बल्ब कैसे संभल करते हैं, ठीक है। तो ये दो वायर है, एक न्यूट्रल और फेस है, ठीक है। इसको आपने बॉडी में से गुजारना है कुछ इस तरह से, इस तरह से आपको इसने लगाना है चिप को।
ठीक है, ये लगा दिया। तो एक वायर आप, अगर आपने ई सताईस का बल्ब बनाना है तो एक वायर आपने यहाँ पर गुजारनी है, बॉडी के साथ लगा देनी है, ठीक है। ये कैमरे में आपको नज़र आ रहा होगा। तो जो दूसरी वायर है ये आपने ई सताईस की सुराख में से गुजारनी है, ये सुराख आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये आपने एक सुराख में से एक वायर निकाल देनी है, बाकी आपने पंच मशीन के ज़रिए इसको पंच करना है ई सताईस को, यानी कि चूड़ी वाले होल्डर को पंच करना है। अभी पंचिंग मशीन मेरे पास अवेलेबल नहीं है, वो यूनिट में पड़ी हुई है, तो वीडियो मैं अपन इधर ऑफिस में बना रहा हूँ, तो इसलिए मैं आपको मशीन दिखा नहीं सकता। बाकी जो नट होगा वो आपने ई सताईस में यहाँ पर लगा देना है, ठीक है। ये लग गई है। तो ये जो डिफ्यूज़र है इसको आपने इसके ऊपर लगा देना है ऐसे, ये आपका बल्ब रेडी हो गया। तो ये शॉप में जाने के लिए रेडी है, आप इसको बॉक्स में डालें और आगे सेल कर दें। तो ये थी मेरी वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और मुझे कमेंट्स करना। led bulb के हवाले से आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं आपसे आपकी ज़रूर हेल्प करूँगा। तो अब तक मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा खुदा हाफिज़, शुक्रिया।